अस्सलाम वालेकुम, it's Dr.Ammara Ramish और आज हम कौन सा टॉपिक डिस्कस करेंगे? हम्म, आज हम बहुत ही लोगों का रिक्वेस्टेड टॉपिक डिस्कस करेंगे और बहुत से लोगों को हैरत होगी कि अच्छा ये भी प्रॉब्लम होती है। आज हम weight gain के हवाले से बात करेंगे। बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रही थी इस सिलसिले में और मैंने सोचा कि मैं आपको ब्रीफली ज़रा बता दूं weight gain कैसे किया जा सकता है और अंडर वेट होने की क्या रीज़न्स हो सकती हैं। अच्छा, एक तो आप ऑब्ज़र्व करें कि कौन सी ऐसी रीज़न है कि जो आपके अंडर वेट होने में आ, उसकी कॉज हो सकती है। लाइक एक कॉज तो ये भी हो सकती है कि आपका Thyroid Hyper active हो तो तब भी आप अंडर वेट हो सकते हो। एक और इसके अलावा वजह हो सकती है कि आपका मेटाबॉलिज़्म बहुत हाई होता है और इस वजह से आपको भूख भी बहुत लगती है और आप खाते हो लेकिन वो आपकी बॉडी में महसूस नहीं होता कि वो खाया पिया कहाँ जाता है। आप खाते काफ़ी ज़्यादा हो लेकिन वो weight gain नहीं होता। इसके अलावा Digestive system issues हो सकते हैं। आइदर आपका Digestive system हाई है, मतलब ज़्यादा काम कर रहा है तेज़ी से, या फिर आपका Digestive system बहुत स्लो काम कर रहा है और आपको भूख ही नहीं लगती और भूख नहीं लगती, आप खाना नहीं खाते तो ज़ाहिर है आप अंडर वेट होते हो, आपका दिल ही नहीं कर रहा होता खाना खाने का। अच्छा, इसके अलावा एक और कॉज जो बहुत से लोग ओवरलुक करते हैं वो है depression. अगर आपको depression है तो ये भी एक कॉज हो सकती है और depression की वजह से आपका weight gain नहीं होता और ये बिल्कुल इसी तरह equally it's as bad as overweight. लोग ओवर वेट होके परेशान होते हैं लेकिन जो लोग अंडर वेट होते हैं वो भी बहुत परेशान होते हैं और इवन लो सेल्फ इस्टीम का शिकार हो जाते हैं और इस वजह से ही depression में भी चले जाते हैं। अच्छा, अब आते हैं इसके हल की तरफ, क्या करना चाहिए। एक तो मैं पहले भी ये सब चीज़ें वेट लॉस सीरीज़ में डिस्कस कर चुकी हूँ कि healthy eating कैसे करनी चाहिए। आप वो भी प्रोग्राम ज़रूर देखें, तमाम वीडियोस देखें, उनसे आपको आइडिया होगा कि आप एक हेल्दी वे में कैसे खाना खा सकते हैं, आपकी ईटिंग हैबिट्स कितना इफ़ेक्ट करती हैं।
अच्छा, इसके साथ साथ ये कि आप जैसे अगर तीन बड़े मील लेते हैं, नाश्ता, दिन का खाना और रात का खाना, आप तीन बड़े मील्स मत लें, आप पाँच से छः मील्स लें। थोड़ी थोड़ी देर के बाद खाना खाना खाने की कोशिश करें, स्मॉल पोर्शंस में खाना खाने की कोशिश करें। आपको भूख नहीं लगती, ठीक है, लेकिन स्टिल आप ट्राई करें कि हर दो ढाई घंटे के बाद कुछ ना कुछ आप ज़रूर खाएं ताकि आपको थोड़ी आदत हो, आपके स्टमक को थोड़ी आदत हो। इसके अलावा आप स्मॉलर मील्स लें, balanced diet लें, अपने खाने में Carbohydrates, proteins, fats सब कुछ शामिल करने की कोशिश करें और कोशिश करें कि प्रोटीन की एक अच्छी मिकदार अपने खाने में शामिल करें। Try to consume carbohydrates along with protein, मतलब कोशिश करें कि आप Carbohydrates को proteins के साथ कंबाइन करके इस्तेमाल करें। आप मेरी वीडियो देखें जो मैंने वेट लॉस की का diet प्लान बताया है, उसमें मैंने तमाम nutrients को डिस्कस किया है, तो आपको पता चल जाएगा कि कौन सी चीज़ Carbohydrate है, कौन सी चीज़ प्रोटीन है, कौन सी चीज़ fat है। अच्छा, इसके अलावा आप कोशिश करें कि हेल्दी खाना खाएं। देखें, अगर आप weight gain करना चाहते हैं, आप बिल्कुल High protein खाना खाएं, आप Carbohydrate और प्रोटीन को मिक्स करके खाएं, लेकिन आप Junk food नहीं खाएं, आप fried चीज़ें नहीं खाएं, आप ये जितना भी कार्बोनेटेड ड्रिंक्स और ये चीज़ें ये मत ये मत खाएं। आप अगर आप ये सोच रहे हैं कि मैं Junk food खा के, फास्ट फूड खा के जैसे लोग मोटे हो रहे हैं ऐसे वेट इंक्रीज़ कर लूँ, तो ये एक गलत अप्रोच है। आप अगर ऐसी चीज़ें खाएंगे तो उससे क्या होगा, उससे High calorie diet आप खाएंगे तो वो सिर्फ कैलोरी वाइज हाई होगी, न्यूट्रिशन वाइज उसमें कोई nutritions नहीं होंगे, वो उसमें कोई ताकत नहीं होगी और वो आपके cholesterol लेवल को हाई कर सकती है, वो आपको आपको fat लेवल तो आपकी बॉडी में ज़्यादा कर सकती है, लेकिन आपका body mass नहीं बढ़ा सकती। कोशिश करें कि अपना fat मत इंक्रीज़ करें, बल्कि body mass को इंक्रीज़ करने की कोशिश करें। अच्छा, इसके अलावा आप क्या क्या चीज़ें अपने खाने में शामिल करें। आप अपने खाने में eggs शामिल करें, Hummus, Hummus का आपने सुना होगा, वो अगर नहीं आपको पता तो आप सर्च कर लें कि कैसे बनता है। ये चनों से बनता है और इसमें बहुत अच्छी प्रोटीन की मिकदार होती है। Hummus खाएं, peanut butter खाने में इस्तेमाल करें, Khajoor खाएं, Khajoor का milk shake बना के पिएं, मैंगोज़ खाएं, mango का milk शेक पिएं। अच्छा, एक और चीज़ यहाँ पे कहना चाहूँगी, जब कहा जाता है Khajoor खाने का तो आ, कई लोग Khajoor बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करने लग पड़ते हैं। उसकी वजह से नेगेटिव इफ़ेक्ट क्या होता है कि उनको पिंपल्स निकलना शुरू हो जाते हैं या कोई और ऐसा प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाता है। तो आ, आप बैलेंस में लें, लाइक अगर Khajoor कहा गया है तो छः सात आठ खजूरें they are enough. बहुत ज़्यादा मत खाएं कि आप एक टाइम पे बैठ के आधा आधा किलो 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 खा रहे हैं तो वो आपको नुकसान देंगी। अच्छा, इसके अलावा आप Injeer अपने खाने में इस्तेमाल करें। और Injeer को कैसे इस्तेमाल करना है, आपने दूध में Injeer को रात को भिगो देना है और सुबह को उठ के वो Injeer आपने खा लेनी है और जो दूध बचेगा वो पी लेना है। इसके अलावा आप अपने खाने में Meat शामिल करें, कोई सा भी Meat हो, चाहे वो बड़ा गोश्त हो, बीफ हो या छोटा गोश्त हो या इवन चिकन हो, पर कोशिश करें कि चिकन, देसी चिकन इस्तेमाल करें। Qeema खाएं, qeema अपनी डाइट में शामिल करें। इसके अलावा आप Milk ज़रूर पिएं और स्पेशली रात को आप सोने से पहले दूध पिएं, एक ग्लास दूध। और फ़्रेश दूध के अंदर कोशिश करें कि आप फ़्रेश दूध में आ, दो चम्मच dry milk भी ऐड कर लें, लाइक नीडो, क्योंकि ये नीडो का मुझे बहुत ज़्यादा रिज़ल्ट पता है कि नीडो के दो चम्मच आप अगर फ़्रेश दूध में शामिल करके पीते हैं तो आपका वेट श्योरली इंक्रीज़ होता है। तो आप रोज़ाना की डाइट में रात सोते वक्त अगर एक ग्लास दूध पी रहे हैं तो उसमें आप dry milk शामिल कर लें। इसके अलावा बनानास बहुत अच्छे हैं, Banana shake बहुत अच्छा है, और eggs मैंने अच्छा बता दिया। Cheese, cheese खाएं, cheese बहुत अच्छा है। Multi grains शामिल करें अपने खाने में, rice, बीन्स वगैरह, जैसे रेड बीन्स हैं, रेड बीन्स भी बहुत अच्छे हैं। अच्छा, नट्स नट्स आप शामिल करें, ड्राई फ्रूट वगैरह अपने खाने में शामिल करें, बहुत अच्छा है। Porridge अगर आप खाना चाहें तो गंदम का दलिया या इस तरह के दलिया वगैरह भी अगर आप डाइट में शामिल करते हैं तो अच्छा है। जैसे अगर आप कहते हैं कि आपको भूख नहीं लगती तो आप सुबह सुबह नाश्ते में लाइट ग़िज़ा है दलिया, आप दलिया खा सकते हैं। Smoothies वगैरह बना के आप yoghurt की smoothies ले सकते हैं, बहुत अच्छी हैं। और अपने खाने में cheese, Butter ज़रूर शामिल करें। घी, desi ghee आप खाएं, it's very good, it's very healthy. जो लोगों जिन लोगों को मुश्किल लगता है खाना खाना तो वो चूरी वगैरह खा सकते हैं desi ghee की, वो ज़रा लाइट लगती है तो ज़्यादा इजीली खाई जाती है, डाइजेस्ट भी इजीली हो जाती है। इसके अलावा एक और बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ कि आप Exercise ज़रूर करें।
जी हाँ, Exercise सिर्फ़ और सिर्फ वेट लूज़ करने के लिए ज़रूरी नहीं, बल्कि एक नॉर्मल इंसान के लिए भी Exercise करना बहुत अच्छा है आपके एक्टिव रहने के लिए। और जिन लोगों ने weight gain करना है उनके लिए भी बहुत ज़रूरी है कि वो Exercise करें, क्योंकि Exercise करने से आपकी circulation जो है वो इंक्रीज़ होती है। आपकी circulation इंक्रीज़ होगी तो यकीनन आपको बहुत फ़र्क लगेगा कि आप एक्टिव हो और आपका मेटाबॉलिज़्म रेगुलेट करेगा। तो इसलिए ये तमाम चीज़ें फॉलो करें, इंशाल्लाह आपको ज़रूर फ़र्क पड़ेगा। आ, मैं एक दफ़ा रिकैप कर देती हूँ कि खाने में आप eggs eggs खाएं, Meat हर तरह का खा सकते हैं, qeema, Khajoor, Khajoor का milk shake, hummus, mango, mango का शेक, Banana या Banana का शेक और Injeer और milk रात को सोने से पहले ज़रूर पिएं, उसमें दो चम्मच dry milk की शामिल करके, और Butter, cheese, desi ghee, दालों में जैसे सुर्ख लोबिया और Multi grains, rice, dry nuts वगैरह और yoghurt, और कोशिश करें कि Carbohydrates को proteins के साथ कंबाइन करके अपनी diet में शामिल करें। It's very very good. तो I hope इंशाल्लाह आपको बहुत फ़र्क पड़ेगा। आप ये सब टिप्स और ये diet फॉलो कीजिएगा और फिर मुझे ज़रूर फीडबैक दीजिएगा कि आपको आ, कितनी इफ़ेक्टिव लगी। अब तक के लिए इतना ही। अल्लाह ताला आपको सेहत और तंदुरुस्ती दे और आपको सुकून दे, आपको खुशियाँ दे। तंदुरुस्ती हज़ार नेमत है। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।